तो jio airfiber को लेकर के काफ़ी सारा न्यूज़ निकल करके आया है, काफ़ी सारे अपडेट्स हैं। चलिए जल्दी से एक एक करके सब पे बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो है jio airfiber क्या है वो बता देता हूँ। jio airfiber बेसिकली आपका यहाँ पे 5G जो अभी आ रहा है आपके Phone में, वही 5G यहाँ पे यूज़ करके जो है आपको एक ब्रॉडबैंड टाइप का सर्विस दिया जाएगा जियो की तरफ से। लेकिन अब आपके मन में एक सवाल होगा कि यहाँ पे यार Phone में ही 5G ढंग से चल नहीं रहा है, तो यहाँ पे इस वाले सर्विस के अंदर जो कि है jio airfiber, इसमें जो है किस तरीके से 5G connection को लेकर के ये लोग प्रोवाइड करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको बता दूं, जो 5G connection आपको Phone में मिल रही है वो टावर के थ्रू दिया जा रहा है और उसी टावर के अंदर जो है यहाँ पे स्पेशल कनेक्शन बिठाया जाएगा सिर्फ एयर फाइबर यूजर्स के लिए। तो यहाँ पे एयर फाइबर यूजर्स जो होंगे यहाँ पे उनको कोई दिक्कत नहीं आएगा, उनका यहाँ पे कोई संबंध नहीं रहेगा, उनका यहाँ पे कोई भी कनेक्शन नहीं रहेगा मोबाइल डेटा वाले यूजर्स से, उनके लिए एक अलग से यहाँ पे जो है पूरा सिस्टम बिठाया जाएगा। अब दूसरी चीज़ की बात करते हैं जो कि है प्लान्स के बारे में, मतलब कितना पैसा भरना है महीने में, साल में या फिर छः महीने में कितना पैसा भरना है। और दूसरा यहाँ पे यह है कि कैसे आप इसे लगवा सकते हैं, बुकिंग प्रोसीजर क्या-क्या है। प्लान्स के मामले में यहाँ पे जियो ने दो टाइप के प्लान्स निकाले हैं। सबसे पहले है jio air fiber नॉर्मल और दूसरा है jio air fiber मैक्स। यहाँ पे सबसे पहले नॉर्मल वाले प्लान्स देख लेंगे और उसके बाद मैक्स वाले प्लान्स पे चेक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहला जो प्लान है वो है यहाँ पे फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। यहाँ पे five ninety nine rupees plus GST लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये जो है आपका छः सौ साढ़े छः सौ रुपये तक जा सकता है। तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। साथ में यहाँ पे व्यू डिटेल्स पे क्लिक करते देख सकते हैं ये सिर्फ तीस दिन की वैलिडिटी के साथ आता है। इसका मतलब ये सिर्फ एक महीने का प्लान है और इसमें आपको तीस एम बी पी एस का डेटा मिलेगा, तीस एम बी पी एस का स्पीड मिलेगा। तो यहाँ पे जो है थर्टी एम बी पी एस की स्पीड आपको मिलेगी एक महीने के लिए पाँच सौ निन्यानवे रुपये में, जो कि मुझे थोड़ा सा महंगा लगा है क्योंकि मैं अभी जो ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहा हूँ उसमें मुझे पाँच सौ रुपये में जो है आराम से पचास एम बी पी एस मिल जा रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर है जियो के एयर फाइबर वाले इस वाले प्लान से। लेकिन इसमें जो है ना आपको इतने सारे ओ टी टी के सब्सक्रिप्शन भी मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हॉटस्टार हो गया, सोनी लिव हो गया, ऐसे ही काफ़ी सारे आप देख सकते हैं ओ टी टी आपको जो है सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है, लेकिन वो भी सिर्फ एक महीने के लिए ही रहेगा। तो ये था इनका बेस प्लान पाँच सौ निन्यानवे रुपये वाला। इसके ऊपर है यहाँ पे आठ सौ निन्यानवे वाला प्लान, जो कि इसमें भी आपको तीस दिन का ही वैलिडिटी देखने को मिलता है साथ में। लेकिन इसमें जो है ना स्पीड इंक्रीज हो जाती है, इसमें हंड्रेड एम बी पी एस आपको मिल जाएगा स्पीड। लेकिन यहाँ पे जो है आपको डेटा देख सकते हैं अनलिमिटेड है, वॉइस भी यहाँ पे फ्री है, मतलब कॉलिंग वगैरह भी यहाँ पे फ्री है। साथ में यहाँ पे फाइव फिफ्टी टीवी चैनल्स, मतलब आपको ना यहाँ पे सेट टॉप बॉक्स दिया जाएगा। और इसका जो बेस वेरिएंट था पाँच सौ वाला, उसमें भी आपको सेट टॉप बॉक्स मिल रहा था। देख सकते हैं यहाँ पे पाँच सौ निन्यानवे वाले प्लान में भी जो है five fifty plus TV channels लिखे हुए हैं। तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पे भी सेट टॉप बॉक्स मिलेगा और आपको, और यहाँ पे जो है उसी नेट से आप जो है स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, लाइव टीवी देख सकते हैं, चैनल्स वगैरह यहाँ पे जो है चेकआउट कर सकते हैं। मतलब जैसे नॉर्मल आपका टीवी चलता है वैसे आप चला सकते हैं। और आठ सौ निन्यानवे वाले प्लान में सिर्फ यहाँ पे जो है स्पीड की बढ़ोतरी हुई है, जो कि यहाँ पे हंड्रेड एमबीपीएस है। लेकिन यहाँ पे भी आपको देख सकते हैं कुछ इस तरीके के सारे ओटीटी सब्सक्रिप्शन भी मिलते हैं। आगे वाले प्लान की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको one thousand one ninety nine rupees plus GST में आपको ये वाला प्लान मिलता है। मतलब ये करीबन बारह सौ तेरह सौ रुपए तक जाने वाला है पर मंथ। इसमें जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लान वैलिडिटी देख सकते हैं थर्टी डेज का है। स्पीड यहाँ पे आपको हंड्रेड एमबीपीएस मिल जाती है। वही सेम अनलिमिटेड डेटा, वॉइस भी फ्री है। यहाँ पे भी आपको जियो का जो सेट टॉप बॉक्स है वो भी मिलेगा 500 प्लस टीवी चैनल्स के साथ। और लेकिन यहाँ पे जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है इसमें जो है आपको थोड़ी सी बढ़ोतरी दी गई है। इसमें आपको थोड़े से ज़्यादा ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के जो है सब्सक्रिप्शन दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्सक्रिप्शन में यहाँ पे जो है नेटफ्लिक्स का बेसिक प्लान दिया गया है, जो कि यहाँ पे आपको जो है सेवन ट्वेंटी पी या फिर शायद फोर एटी पी का यहाँ पे क्वालिटी प्रोवाइड करेगा। साथ ही में यहाँ पे आपको अमेजॉन प्राइम का subscription, Hotstar, Sony Liv, Zee five और ये सारे ओटीटीज आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे जो इनका ये हजार बारह सौ रुपए वाला प्लान है, इसमें एक्स्ट्रा क्या मिलता है, नेटफ्लिक्स और प्राइम वीडियो। तो ये चीज आपको यहाँ पे दिए थे सारे बेस प्लान्स। यहाँ पे तीन आपको बेस प्लान्स दिए गए हैं। अब यहाँ पे एयर फाइबर मैक्स की बात करते हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा महंगा होने वाला है। सबसे पहला प्लान जो है यहाँ पे एयर फाइबर मैक्स के अंदर, जो कि है यहाँ पे पंद्रह सौ रुपए का। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है तीस दिन का आपको मिलता है वैलिडिटी। साथ में यहाँ पे जो स्पीड है वो देख सकते हैं तीन सौ एमबीपीएस का आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये चीज आपको यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़ा करके दी गई है। स्पीड बहुत ही ज्यादा फास्ट होने वाला है, हालांकि प्राइसिंग भी उतनी ज्यादा है। साथ में यहाँ पे आपको वही सेम डेटा अनलिमिटेड मिलेगा, मतलब इंटरनेट अनलिमिटेड मिलेगा। वॉइस यहाँ पे फ्री है, मतलब कॉलिंग वगैरह भी आप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे आपको सेट टॉप बॉक्स भी मिल जाएगा 550 चैनल के साथ। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको जो है नेटफ्लिक्स का बेस प्लान और यहाँ पे अमेजॉन प्राइम भी मिल जाता है और ये सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के जो है सब्सक्रिप्शन मिल जाएंगे। तो ये था एयर फाइबर मैक्स का पहला प्लान। अब दूसरा प्लान देख लेते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा महंगा होने वाला है, जो कि है दो हजार छह सौ रुपए। ये मैं जीएसटी इंक्लूड करके बोल रहा हूँ। यहाँ पे डिटेल्स के अंदर चले तो देख सकते हैं ये भी थर्टी डेज का ही वैलिडिटी के हिसाब से लिखा हुआ है। अगर यहाँ पे आप तीस दिन से ज्यादा का लेते हैं तो आप यहाँ पे जो है एडिशन कर सकते हैं। टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड को आप यहाँ पे ऐड कर करके जो है यहाँ पे जो है देख सकते हैं कितना होगा छह महीने का, तो यहाँ पे उस हिसाब से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। लेकिन एक महीने का यहाँ पे टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज वाला ये प्लान है। इसमें आपको फाइव हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड मिलती है, जो कि बहुत ही तगड़ी बात है। साथ में यहाँ पे आपको जो है लिमिटेड डेटा, वॉइस फ्री और वही पाँच सौ पचास टीवी चैनल्स मिल जाते हैं, जिसमें सेट टॉप बॉक्स फ्री मिलेगा।
साथ में यहाँ पे भी आपको जो है नेटफ्लिक्स का स्टैंडर्ड प्लान मिलता है। स्टैंडर्ड प्लान मतलब ये होता है कि नेटफ्लिक्स में ना यहाँ पे 720p क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा स्टैंडर्ड प्लान के अंदर। तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। इसका साथ में यहाँ पे प्राइम वीडियो, जियो सिनेमा और ये सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स आपको मिल जाएंगे। तो ये था टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ वाला प्लान। अब सबसे महंगे वाले प्लान की तरफ चलते हैं, तो वो है यहाँ पे चार हज़ार रुपये पर मंथ, चार हज़ार रुपये प्लस जीएसटी, मतलब यहाँ पे चार हज़ार एक सौ रुपये या फिर चार हज़ार दो सौ रुपये तक जा सकता है ये। यहाँ पे डिटेल्स के अंदर चले तो यहाँ पे पर मंथ का है ये चार हज़ार रुपये। साथ में यहाँ पे आपको सबसे बेस्ट इंटरनेट स्पीड मिलेगा जो कि है वन जी बी पी एस। तो यहाँ पे यार ये सोच करके मत चलिएगा कि यहाँ पे बेस वाले प्लान में ही वन जी बी पी एस मिलेगा। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा वाला प्लान है पाँच हज़ार रुपये का, चार हज़ार रुपये का, इसमें आपको जो है वन जी बी पी एस का स्पीड मिलेगा। Unlimited data, voice calling, on demand TV channels, मतलब यहाँ पे पाँच सौ पचास टीवी चैनल्स आपको मिलेंगे जियो के फ्री सेट टॉप बॉक्स के साथ। और यहाँ पे आपको नेटफ्लिक्स का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन मिलता है। इसमें आप जो है नेटफ्लिक्स में एकदम फुल क्वालिटी में फोर के एच डी आर के अंदर जो है आप यहाँ पे स्ट्रीमिंग कर सकते हैं नेटफ्लिक्स के अंदर। साथ में यहाँ पे आपको प्राइम वीडियो में मिल जाता है और बाकी सारे ओटीटी जो यहाँ पे पिछले वाले प्लान में थे और बाकी सारे प्लान में थे वो सारे ओटीटी भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि कैसे आप इसे बुक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे माई जियो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया ऑलरेडी, तो यहाँ पे ओपन कर लेंगे। ओपन करते से ही ना आपको यहाँ पे जो है एयर फाइबर का एक बैनर देखने को मिल जाएगा और ऐप खुलते ही आपको यहाँ पे एयर फाइबर का बैनर देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके का। यहाँ पे आपको सिंपली बुक नाउ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपके सामने एक पेज खुल जाएगा जहाँ पे इंट्रोड्यूसिंग jio airfiber लिखा गया है और यहाँ पे गेट एयर jio फाइबर पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जो है मैंने तो ऑलरेडी बुकिंग कर दिया है, आपको यहाँ पे सिंपली इस पे क्लिक करके बुकिंग कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ऑलरेडी बुक हो चुका है। तो यहाँ पे बुकिंग के लिए आपको सौ रुपये पे करने हैं। अब यहाँ पे ये सौ रुपये कैसे पे करने हैं, तो ये यहाँ पे आप गूगल पे, पेटीएम इससे भी पे कर सकते हैं जो कि आपका यूपीआई हो गया, या फिर आप अपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं। तो ये था यहाँ पे बुकिंग का प्रोसीजर। लेकिन यहाँ पे काफी सारे लोग इंक्लूडिंग मी, मैंने भी यहाँ पे जो है बुकिंग कर लिया है, काफी सारे लोगों ने भी कर लिया है सौ रुपए दे करके। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक अक्टूबर से जो है सबके घर पे jio airfiber डिलीवर होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले आपके घर पे जो है जियो एग्जीक्यूटिव आएगा सारे मशीन्स वगैरह लेकर के, जहां पे टेस्टिंग की जाएगी कि सबसे अच्छा फाइव जी कनेक्शन कहां पे आ रहा है आपके घर के अंदर। तो यहाँ पे जो है वो टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद यहाँ पे कनेक्शन लगाया जाएगा आपके घर के अंदर। उसके बाद आप यहाँ पे प्लान का पैसा उन्हें ही पे कर सकते हैं या फिर माई जियो एप्लीकेशन से प्लान अपना सिलेक्ट करके पे कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे जो है पूरा प्रोसीजर मिलने वाला है, पूरा स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको करनी है। बुकिंग का मैंने आपको बता दिया, साथ में जिन्होंने बुकिंग कर लिया है उनको कब मिलने वाला है वो भी मैंने बता दिया। बाकी ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख करके मुझे बता सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।